find the length of the latest rectum of the parabola given as ठीक है तो parabola given है y equals to minus of 2x square plus 12x minus 17 इसका latest rectum की length बताना ठीक है अगर आप इसको simplify करेंगे तो ये लिखा हुआ है y equals to minus of 2x square plus 12x minus of 17 ठीक है minus of 17 यहां पर इसकी value given है ठीक है अब अपन इसको क्या करें अपन इसके लिए perfect square form करें तभी अपन इसके लिए क्या कर सकते हैं इसके लिए अपन निकाल सकते हैं क्या इसके लिए latest rectum निकाल सकते तो minus 2 let's say अपन यहां पर common लेंगे तो minus 2 अगर प Nichtर भी खौूंअ लेंगे पर टेफिंगे तो ब्राकेट के अंदर की वेलीओ क्या होगी यहांपे आप छिए लिए जो़ेए एक्स स्कूरर एगा minus 6 एक्स और यहां पर अपन ने क्या लिया तो यहां पे जुड़े हाजे 2 Xいき और प्लस में क्या जगा यहां पर लस में इसकी 9 लिख़ए और माइनस 9 लिख़ए और यह वायली क्या जाएगा पश्ते इह समलीया तो फ्रतर रीम तर तो यह यहाँ पर की अब move हो गया एक परफ़क्त स्क्वैर करेंगे इन दोनों को मैनस 18 प्लस 17 बदोस 12-0 सब्स मैनस बेदीम लागा मैननस वनब्शाइब यह इसकाम ऱमडिब्लाइ करेंगे विद्त इसको मंगा मल्टिप्लाइ करेंगे यह जगा minus 2 times of यह जगा x minus 3 का whole square और इसको अगर अपन यहाँ पर देखे तो minus 2 से multiply करेंगे minus minus plus हो जाएगा और यह क्या आजगा अपने पस यह जगा plus का 1 और यह किसकी वालो है थी y की अगर अपने इसको rearrange करेंगे यह क्या आजगा अपने पस यह जगा y minus 1 y minus 1 is equal to minus 2 times of minus 2 times of x minus 3 का whole square इसको मैं फर्दर फोर असर रिरेंज करूंगा तो यह जगा y minus 1 is equal to इसको अपन क्या लिए सकते हैं minus 4 into 1 by 2 into में क्या आजएगा x minus 3 का whole square तो यह अपने पस क्या आगया यह एक shifted parabola हो गया अगर अपन देखें यहाँ पे तो यह क्या आजएगा अगर अगर अपन shifted parabola की value देखें तो इसको मैं थोरा सा rearrange करूं यहाँ पे further यह क्या आजगा अप आज अपने पास इसको इसाट लेजाएं इसको इसाट लेजाने होती है आजगा minus 1 by 2 into में क्या आज आपने पास y minus 1 ठीक है यह basically minus 2 से इसको divide कर दिया अब आपँ इसको rearrange करेंगे यह value क्या आजएगा इसको लिख सकते हैं आपन minus minus 4 into में क्या लिख सकते हैं इसके लिए 4 और इसको अपन क्या लिख सकते हैं यहां पर 1 by 8 1 by 8 minus 4 into में 1 by 8 और यहां पर value क्या आजएगा y minus 1 और यह किसकी value थी x minus 3 का whole square इसको अगर पन लेट से compare करेंगे इसको में capital X represent करता हूं तो capital X is to value आजएगा minus 4 और इसको में capital A से represent करता हूं और यह capital Y से represent करता हूं तो यह अपने बस प्यारा बोला जहीं यह standard equation में आगया ठीक है standard value में आगया और एक value कर रपन देखत एक value के आगा अपने बस x square is to minus of 4 ay की form में है जहाँ पर अगर पन देखे तो capital X को अपन किस से compare कर रहे है x minus 3 से और capital Y को अपन किस से compare कर रहे है y minus 1 से और capital A की value का अपन क्या बोल रहे है यहाँ पर 1 by 8 capital A की value क्या है 1 by 8 तो length of letter spectrum क्या होता है length of letter spectrum होता है 4A की equal बस parabola shift हुआ है यहाँ पे ठीक है parabola basically shift हुआ है बट एक value तो change नहीं होती है तो एक बिसकली distance होता है यह change नहीं होगा कहीं पर भी parabola को shift करते है तो latest spectrum क्या होता है 4A की equal तिया जगा basically 4 इंटू एक value क्या है यहाँ पर 1 by 8 ते value आजएगा 1 by 2 तो length of letter spectrum क्या जगा यहाँ पर length of letter spectrum 1 by 2 हो जाएगा ठीक है 1 by 2 unit length of letter spectrum थाएगा यहाँ जग यहाँ वहाँ क्योंड है यह है